नमस्कार दोस्तों, मैं श्रवण विश्नोई आप सभी का Mission Gyan पर हार्दिक स्वागत और अभिनंदन करता हूं। देखिएगा, आज हम बात करेंगे आपके विराम चिन्हों के भाग नंबर दो में बात करेंगे। इससे पहले वाले प्रकरण के अंतर्गत हमने जो बात की थी मित्रों, वो बात की थी विराम चिन्ह होते कौन कौन से, इनका चिन्ह किस प्रकार से प्रदर्शित किया जाता है, इनकी परिभाषा पढ़ी थी कि विराम चिन्ह की परिभाषा क्या होती है, किसे कहते हैं और किस प्रकार से अर्थ का अनर्थ हो जाता है विराम चिन्हों का प्रयोग करने या नहीं करने पर, वो बात हमने इसके अंतर्गत अब पढ़ी थी। अब हम बात करेंगे विराम चिन्ह कौन-कौन से थे, उनकी परिभाषा और उनका प्रयोग कहां-कहां पर होता है, किस प्रकार से कौन से विराम चिन्ह का प्रयोग होता है, उस पर बात करेंगे। ठीक है मित्रों, तो पेन और कॉपी लेके जमा जम और भमा भम बैठ जाना, साथ ही हम लिखना शुरू करेंगे। सबसे पहले हम बात करेंगे आपके विराम चिन्ह कौन सा भाई, अल्प विराम की बात करेंगे। कौन से विराम की बात करेंगे? अल्प विराम की बात करेंगे। देखो भाई, अल्प विराम, और अल्प विराम कौन सा होता है? कोमा। कौन सी माँ? कोमा। इसको हम क्या कहते हैं? अल्प विराम कहते हैं। ठीक है, इसके अंतर्गत आते हैं, क्या कहता है कि वाक्य के भीतर क्या आता है, वाक्य पहला इसमें नियम आता है, वाक्य के भीतर भीतर एक ही प्रकार, एक ही प्रकार के शब्दों के शब्दों को को अलग करने अलग करने अलग करने में, जैसे मैंने लिखा राम ने राम ने आम, केले, अमरूद अमरूद आदि खरीदे, आदि खरीदे। ठीक है, देखो राम ने आम, केले, अमरूद, ये सारे क्या एक जैसे समान शब्दों को हमने अलग करने के लिए कौन से शब्दों का प्रयोग किया जाता है? अल्प विराम चिन्ह का प्रयोग किया जाता है। अल्प विराम का मतलब होता है कम रुकना। क्या होता है? कम रुकना, थोड़ा सा रुकना, चिन्ह सा रुकना, इतो सो रुकना, क्या कहलाता है भाई? अल्प विराम कहलावा है। क्या अल्प विराम कहलाता है कि वाक्य के भीतर एक ही प्रकार के शब्दों को अलग करने, पृथक करने के लिए किन चिन्हों का प्रयोग किया जाता है? अल्प विराम चिन्हों का प्रयोग किया जाता है। पहली बात। दूसरी बात हम कहते हैं कि वाक्य के उपवाक्यों उपवाक्यों को को अलग करने में, अलग करने में किसका प्रयोग किया जाता है? अल्प विराम का प्रयोग किया जाता है। नेक्स्ट, जैसे बात की मैंने आपको क्या, हवा चली, हवा चली, पानी बरसा, पानी बरसा, ओले गिरे और सर्दी बढ़ गई, और सर्दी बढ़ गई। देखो वाक्य के उपवाक्यों को हवा चली, पानी बरसे, ओले गिरे और सर्दी बढ़ गई, तो इसके अंतर्गत देखो बीच में हमने किसका प्रयोग किया है? वाक्य के उपवाक्यों को अलग करने के लिए अल्प विराम चिन्हों का प्रयोग किया जाता है। नेक्स्ट बात देखिएगा, इसके अंतर्गत नियम नंबर अगला आता है तीसरा। तीसरा क्या कहता है? वाक्य के मध्य के मध्य क्रिया विशेषण क्रिया विशेषण व विशेषण विशेषण उपवाक्यों उपवाक्य आने पर आने पर किसका प्रयोग किया जाता है? अल्प विराम का प्रयोग किया जाता है। जैसे मैंने लिखा यह बात, यह बात यदि सच पूछो पूछो तो मैं भूल ही भूल ही गया था। यह बात यदि सच पूछो तो, यह बात यदि सच पूछो तो मैं भूल ही गया। तो इसके अंतर्गत आपने देखा होगा कि कहां पर प्रयोग किया गया भाई, यह बात यदि, यह बात यदि सच पूछो तो, तो आपने प्रयोग किया यह बात यदि सच पूछो तो मैं भूल ही गया। तो इसमें क्या कह रहा है, यदि मध्य क्रिया विशेषण का प्रयोग और विशेषण उपवाक्य का प्रयोग होता है तो वहां पर हमने किसका प्रयोग किया जाता है, अल्प विराम का प्रयोग किया जाता है। नेक्स्ट बात इसके अंतर्गत आती है कि उद्धरण चिन्ह से पूर्व, किससे पहले, उद्धरण चिन्ह से पूर्व किसका प्रयोग किया जाता है? अल्प विराम का प्रयोग किया जाता है। जैसे उसने कहा, उसने कहा मैं तुम्हें नहीं जा, मैं तुम्हें नहीं जानता, मैं तुम्हें नहीं जानता, मैं तुम्हें नहीं जानता। तो उद्धरण, दुहरे उद्धरण चिन्ह का प्रयोग किया गया है, तो उससे पहले हमने किसका प्रयोग किया जाता है? अल्प विराम का प्रयोग किया जाता है। जैसे कहते हैं महात्मा गांधी ने कहा कि, तो की की जगह हम क्या लगा देते हैं? महात्मा गांधी ने कहा, फिर कहते हैं सदा सत्य बोलो, तो उनको उद्धरण चिन्ह दुहरे चिन्ह से प्रयोग किया जाता है। उससे पहले किसका प्रयोग किया जाता है? अल्प विराम का प्रयोग किया जाता है। कौन से विराम का प्रयोग किया जाता है? अल्प विराम का प्रयोग किया जाता है। नेक्स्ट बात आती है आपके समानाधिकरण शब्दों, कौन सा? समानाधिकरण शब्दों के बीच, शब्दों के बीच में किसका प्रयोग होता है? अल्प विराम का प्रयोग होता है। समानाधिकरण जैसे विदेहराज, विदेहराज की पुत्री, की पुत्री, पुत्री वैदेही, वैदेही राज की पुत्री विदेही राम की पत्नी थी। वैदेहराज की पुत्री वैदेही किसकी पुत्री थी भाई? किसकी पत्नी थी? राम की पत्नी थी। तो इसके बीच में हमने किसका प्रयोग कर दिया? आपके समानाधिकरण जो वाक्य होता है उसके बीच में किसका प्रयोग किया जाता है? अल्प विराम का प्रयोग किया जाता है। किसका प्रयोग होता है? अल्प विराम का प्रयोग किया जाता है। नेक्स्ट बात आ जाता है, जैसे बात कर दी कभी-कभी संबोधन के बाद, कभी-कभी मेरे दिल में ख्याल आता है वो बात नहीं, कभी-कभी, कभी-कभी संबोधन के बाद, संबोधन के बाद, बाद में किसका प्रयोग किया जाता है? अल्प विराम का प्रयोग किया जाता है। जैसे आप लिखते हो राधे तुम, राधे तुम आज भी विद्यालय नहीं गई, राधे तुम आज भी विद्यालय नहीं गई, तो वहां पर हमने किसका प्रयोग कर दिया? संबोधन से पहले, संबोधन के बाद किसका प्रयोग किया जाता है? हमारे अल्प विराम का प्रयोग भी कर सकते हैं। नेक्स्ट बात करते हैं हम इसके अंतर्गत समय सूचक शब्दों, समय सूचक शब्दों, समय सूचक शब्दों को अलग करने में, को अलग करने में, समय सूचक शब्दों को अलग करने में अल्प विराम का प्रयोग किया जाता है। कैसे किया जाता है? जैसे कल गुरुवार, कल गुरुवार, गुरुवार दिनांक पंद्रह मार्च, पंद्रह मार्च से परीक्षाएं प्रारंभ होगी, प्रारंभ होगी। तो हमने किसका प्रयोग किया भाई? अल्प विराम का प्रयोग कर दिया। नेक्स्ट आता है आपके पत्र के अभिवादन, अभिवादन समापन के साथ किसका प्रयोग किया जाता है? अल्प विराम का प्रयोग किया जाता है। जैसे हमने लिखा पूज्य पिताजी, पूज्य पिताजी या भवदीय, तो किसका प्रयोग किया जाता है मित्रों? अल्प विराम का प्रयोग किया जाता है। तो इसके अंतर्गत देखो हमने चार पांच जो नियम पढ़े थे, वाक्य के भीतर एक ही प्रकार के शब्दों को अलग करने के लिए कौन से चिन्हों का प्रयोग किया जाता है? तो मित्रों ध्यान रखना अल्प विराम का प्रयोग किया जाता है। वाक्य के उपवाक्यों को अलग करने के लिए कौन से चिन्हों का प्रयोग किया जाता है? अल्प विराम का प्रयोग किया जाता है। वाक्य के मध्य क्रिया विशेषण व विशेषण उपवाक्य को अलग करने के लिए किसका प्रयोग किया जाता है? अल्प विराम का प्रयोग किया जाता है। उद्धरण चिन्ह से पहले कौन सा चिन्ह आता है? तो अल्प विराम आता है। कौन सा आता है? अल्प विराम। समानाधिकरण शब्दों के बीच में कौन से चिन्हों का प्रयोग किया जाता है? अल्प विराम का प्रयोग किया जाता है। कभी-कभी संबोधन के बाद में भी किसका प्रयोग किया जाता है? अल्प विराम का प्रयोग। समय सूचक शब्दों को अलग करने के लिए किसका प्रयोग होता है? अल्प विराम का। और पत्र के अभिवादन और समापन के साथ में किसका प्रयोग किया जाता है आपके? वहां पर भी किसका प्रयोग होता है? अल्प विराम का प्रयोग किया जाता है। अब आता है दूसरा, जिसका नाम है हमारा अर्ध विराम। कौन सा विराम? अर्ध विराम। अर्ध विराम।
कौन सा विराम है? अर्ध विराम। ठीक है, अर्ध विराम का प्रयोग कहां पर होता है? जैसे मैंने एक लिखा, अर्ध विराम का प्रयोग कहां पर होता है? जब एक ही जब एक ही प्रधान प्रधान उपवाक्य वाक्य पर अनेक आश्रित उपवाक्य आश्रित उपवाक्य आश्रित उपवाक्य हो उपवाक्य हो, जैसे सूर्योदय हुआ, सूर्योदय हुआ, अंधकार दूर हुआ, अंधकार दूर हुआ, अंधकार दूर हुआ, पक्षी चहचहाने लगे। लगे और और मैं प्रातः भ्रमण प्रातः भ्रमण को चल पड़ा चल पड़ा। तो सूर्योदय हुआ, अंधकार दूर हुआ, तो ये क्या है, इसमें आश्रित उपवाक्य है कि प्रातः में भ्रमण के लिए चल पड़ा। यहां पर क्या कह रहा है, एक तो प्रधान उपवाक्य, पहली तो बात आती है कि प्रधान उपवाक्य किसे कहते हैं। जिस वाक्य में मुख्य उद्देश्य और मुख्य विधेय होता है वो क्या कहलाता है, प्रधान उपवाक्य कहलाता है। क्या कहलाता है, प्रधान उपवाक्य कहलाता है। और उस पर आश्रित होने वाले, निर्भर होने वाले कौन से कहलाते हैं, आपके आश्रित उपवाक्य कहलाते हैं। आश्रित उपवाक्य तीन प्रकार के होते हैं, संज्ञा आश्रित उपवाक्य होता है, विशेषण आश्रित उपवाक्य होता है और क्रिया विशेषण आश्रित उपवाक्य होते हैं। अब जब मुख्य वाक्य पर क्या निर्भर रहने वाले जो होते हैं, जैसे महात्मा गांधी ने कहा कि सदा सत्य बोलो, तो सदा सत्य बोलो किसने कहा, महात्मा गांधी ने कहा। तो ये महात्मा गांधी ने कहा, ये हमारा क्या प्रधान उपवाक्य सदा सत्य बोलो, ये किसका बात है, आश्रितता की बात कर रहा है। किसकी आश्रितता अर्थात निर्भरता की बात कर रहा है, किस पर, ये आपके महात्मा गांधी पर बात कर रहा है। तो इनके मध्य किसका प्रयोग किया जाता है, हमारे अल्प विराम चिन्ह का प्रयोग किया जाता है। ठीक है, जैसे हम आगे बात करते हैं इसके अंतर्गत दूसरा नियम इसमें आता है, वो नियम है क्या, कि विभिन्न उपवाक्यों, विभिन्न उपवाक्यों, उपवाक्यों पर, उपवाक्यों पर अधिक जोर देने के लिए, अधिक जोर देने के लिए, देने के लिए किसका प्रयोग किया जाता है? अल्प विराम का प्रयोग न होकर अर्ध विराम का प्रयोग होता है। जैसे मेहनत ही जीवन है, मेहनत ही जीवन है, मेहनत ही जीवन है, आलस्य ही मृत्यु है, आलस्य ही मृत्यु है। तो किसका प्रयोग कर दिया हमने बीच में? अर्ध विराम चिन्ह का प्रयोग किया है मित्रों। किसका किया है? अर्ध विराम चिन्ह का प्रयोग किया जाता है। ठीक है, तो ये बात आपके थी इसके अंतर्गत। या हम क्या कर देते हैं, मिश्र तथा संयुक्त। कौन सा नियम अगले की बात करता हूं मैं, मिश्र, मिश्र तथा संयुक्त, संयुक्त वाक्यों में विपरीत, विपरीत अर्थ, अर्थ प्रकट करने या विरोध या विरोध पूर्वक, विरोधपूर्ण या पूर्वक कथन प्रकट, प्रकट करने वाले उपवाक्यों, उपवाक्यों के बीच में, उपवाक्यों के बीच में अर्ध विराम चिन्ह का प्रयोग किया जाता है। कौन से विराम का प्रयोग किया जाता है? अर्ध विराम चिन्ह का प्रयोग किया जाता है। जैसे जो, जो पेड़ों को पत्थर मारते हैं वे उन्हें फल देते हैं, वे उन्हें फल देते हैं। तो हमने बीच में किसका प्रयोग कर दिया? अर्ध विराम का। किसका प्रयोग किया भाई? अर्ध विराम चिन्ह का प्रयोग किया है। कब? जो पेड़ों को पत्थर मारते हैं वे उन्हें फल देते हैं। अर्थात अर्थ प्रकट करने, कैसा विपरीत अर्थ प्रकट करने या विरोध प्रकट करने के लिए किसका प्रयोग किया जाता है? हमारे अर्ध विराम चिन्ह का प्रयोग किया जाता है। तो पहली बात थी कि जब एक प्रधान उपवाक्य और अनेक आश्रित उपवाक्य होते हैं तो उनके बीच में अर्ध विराम चिन्ह का प्रयोग किया जाता है। अल्प विराम का मतलब होता है थोड़ा सा रुकना, इतो सो रुकना, ठीक है। नेक्स्ट बात आता है अल्प विराम के बाद में अर्ध विराम। अर्ध विराम कहता है कि अल्प विराम से थोड़ा ज्यादा रुकना, क्या कहलाता है? अर्ध विराम। और पूर्ण विराम का मतलब होता है पूरा रुक जाना, पूरा रुक जाना। मोहन ने खाना खाया, पूर्ण विराम, डंडा लगा देते हो, पूर्ण विराम हो जाता है। यहां पर इसमें क्या होता है, थोड़ा ज्यादा रुका जाता है, किससे? अल्प विराम से, और पूर्ण विराम से थोड़ा कम रुका जाता है, वो कौन सा कहलाता है? अर्ध विराम कहलाता है। विभिन्न उपवाक्यों पर अधिक बल देने के लिए किसका प्रयोग किया जाता है? अर्धविराम का। और यहां पर संयुक्त और मिश्र वाक्य में विपरीत अर्थ या विरोध अर्थ प्रकट करने के लिए किसका प्रयोग किया जाता है? अर्धविराम चिन्ह का प्रयोग किया जाता है। तीसरा आता है मित्रों, जिसका नाम है हमारा पूर्ण विराम। कौन सा विराम है? पूर्ण विराम। या पूर्ण विराम से पहले हम पढ़ लेते हैं मित्रों अपूर्ण विराम। कौन सा? अपूर्ण विराम पढ़ लेते हैं। अपूर्ण विराम, विराम, अपूर्ण विराम। ये देखो क्या कहता है ये, समानाधिकरण, समानाधिकरण उपवाक्यों, समानाधिकरण उपवाक्यों के बीच में, के बीच में जब कोई, जब कोई संयोजक शब्द न हो, जब कोई संयोजक शब्द या चिन्ह न हो तो वहां पर किसका प्रयोग किया जाता है? हमारे अपूर्ण विराम चिन्ह का प्रयोग किया जाता है।
जैसे हम बात करें मित्रों, इसमें समानाधिकरण उपवाक्यों के बीच में जब कोई संयोजक चिन्ह नहीं आए, कब नहीं आता? जैसे बात किया छोटा सवाल, छोटा सवाल और बड़ा सवाल। नेक्स्ट बात की मैंने परमाणु विस्फोट, मानव जाति का भविष्य, मानव जाति का भविष्य। तो इसमें क्या समानाधिकरण उपवाक्यों के बीच में जब कोई संयोजक नहीं चिन्ह होता है वहां पर हम कौन सा चिन्ह लगा देते हैं? अपूर्ण विराम चिन्ह लगाते हैं, अपूर्ण विराम चिन्ह का प्रयोग किया जाता है। ठीक है, नेक्स्ट बात करती है, छोटा सा था। चौथा जो प्रकार आता है हमारा वो है पूर्ण विराम। पूर्ण विराम कौन सा चिन्ह है? पूर्ण विराम। जब पहली बात इसमें नियम आता है कि साधारण, साधारण मिश्र व संयुक्त, साधारण मिश्र व संयुक्त वाक्यों की समाप्ति पर, वाक्यों की समाप्ति पर, समाप्ति पर किसका प्रयोग किया जाता है? पूर्ण विराम चिन्ह का प्रयोग किया जाता है, पूर्ण विराम चिन्ह का प्रयोग किया जाता है। जैसे लिखा मोहन पढ़ता है, दूसरा लिखा मोहन पढ़ता है और सोहन खेलता है।
नेक्स्ट बात करते हैं, यदि मोहन पढ़ता तो उत्तीर्ण हो जाता। यदि मोहन पढ़ता तो उत्तीर्ण हो जाता। जो करेगा सो भरेगा, जैसी करनी वैसी भरनी। तो यहां पर हमारे को अंत में ध्यान रखना, जो हम चिन्ह लगा रहे हैं ये चिन्ह कौन सा चिन्ह का प्रयोग कर रहे हैं, पूर्ण विराम चिन्ह का प्रयोग कर रहे हैं। सरल वाक्य, संयुक्त वाक्य, मिश्र वाक्यों के अंत में किसका प्रयोग किया जाता है, जो ये खड़ी पाई आती है अंग्रेजी में फुल स्टॉप बोलते हैं, वही हमारा कौन सा है, पूर्ण विराम चिन्ह का प्रयोग किया जाता है। ठीक है, ये तो साधारण बात है। फिर हम कह सकते हैं कि प्रश्नवाचक वाक्यों को छोड़कर, प्रश्नवाचक वाक्यों को छोड़कर सभी के अंत में कौन सा चिन्ह हो जाता है, पूर्ण विराम चिन्ह हो जाता है। नेक्स्ट पांचवें चिन्ह की ओर चलते हैं, जिसका नाम है हमारा प्रश्न सूचक। कौन सा है? प्रश्न सूचक, प्रश्न सूचक चिन्ह। तो प्रश्न सूचक चिन्ह कौन सा है भाई? ये वाला है। नेक्स्ट इसके अंतर्गत क्या आता है? प्रश्न सूचक वाक्यों के अंत में, प्रश्न सूचक वाक्यों के अंत में, अंत में प्रश्नवाचक चिन्ह का प्रयोग किया जाता है। पहली बात कैसे? जैसे देखो, कहा उसकी पुस्तक, पुस्तक किसने ली, उसकी पुस्तक किसने ली, किसने चुराई, किसने फाड़ी। तो अंत में किसका प्रयोग कर दिया हमने? प्रश्नवाचक चिन्ह का प्रयोग कर दिया है। जैसे सीता आज, सीता आज विद्यालय, विद्यालय आई या नहीं, या नहीं। तो किसका प्रयोग किया हमने? प्रश्नवाचक चिन्ह का प्रयोग किया अंत में, आई या नहीं प्रश्न करने का बोध करवाया जाता है। ठीक है, दूसरी बात ध्यान रखना, जैसे एक ही वाक्य में, एक ही वाक्य में कई प्रश्नवाचक, कई प्रश्न सूचक उपवाक्य हो, हो तो, तो हो और, और, और सभी एक ही प्रधान उपवाक्य पर आश्रित हो, आश्रित हो तब, तब, तब प्रत्येक उपवाक्य के अंत में, प्रत्येक उपवाक्य के अंत में अल्प विराम, अल्प विराम का प्रयोग करने के बाद, करने के बाद सबसे, सबसे अंत में प्रश्न सूचक लगाया जाता है, लगाया जाता है। जैसे बात करें मोहन मोहन जयपुर जयपुर कब आया, कब आया। नेक्स्ट बात, क्यों आया, क्यों आया, वापस, वापस कब जाएगा, वापस कब जाएगा, वापस कब जाएगा, कहाँ रहेगा, क्या आप जानना चाहते हो, क्या आप जानना चाहते हो। तो सबसे अंत में क्या लगाना है, प्रश्नवाचक चिन्ह लगाना है। मोहन जयपुर कब आया, अल्प विराम, क्यों आया, वापस कब जाएगा, कहाँ रहेगा, कहाँ रहेगा, क्या आप जानना चाहते हो। तो बीच में पहले क्या करना है, अल्प विराम करना है। प्रत्येक जगह प्रश्नवाचक चिन्ह का प्रयोग नहीं करना है। प्रश्नवाचक चिन्ह का प्रयोग वाक्य के अंत में करना है। कहां पर करना है, वाक्य के अंत में प्रश्नवाचक चिन्ह का प्रयोग करना है। इस बात का ख्याल रखना भाई। नेक्स्ट हम बात करते हैं आपके प्रश्नवाचक चिन्ह के बाद में होता है संबोधन चिन्ह। छह नंबर आता है हमारा संबोधन चिन्ह। कौन सा धन, संबोधन चिन्ह। संबोधन चिन्ह ये होता है हमारा संबोधन चिन्ह। अब संबोधन चिन्ह हमारे को क्या कहना चाहता है, संबोधन का मतलब होता है बुलाना, पुकारना, आवाज लगाना, ठीक है। तो क्या कह रहा है कि जब किसी को बुलाया या पुकारा जाए, जब किसी को किसी को बुलाया या हम कह सकते हैं पुकारा जाए, तो वहां पर संबोधन चिन्ह का प्रयोग किया जाता है। कौन से चिन्ह का प्रयोग किया जाता है? संबोधन चिन्ह का प्रयोग किया जाता है। जैसे मैंने लिखा हे प्रभु, या प्रभु भी कह सकते हम, हे प्रभु, हे प्रभु, अब यह जीवन नौका तुम्हारे से ही पार लगेगी। अब यह जीवन नौका तुम्ही से पार लगेगी। कहने का क्या तात्पर्य है यहां पर कि हे प्रभु, ये प्रभु, प्रभु को बुला रहे हैं, पुकार रहे हैं, आवाज लगा रहे हैं प्रभु से, तो वहां पर हम किसका प्रयोग करेंगे मित्रों? वहां पर हमने संबोधन चिन्ह का प्रयोग किया है। कौन से चिन्ह का प्रयोग किया है? संबोधन चिन्ह का प्रयोग किया है। ठीक है, नेक्स्ट बात इसके अंतर्गत जैसे मैंने कह दिया मोहन इधर आओ, मोहन इधर आओ, अरे मोहन इधर आओ, इस प्रकार भी आप इसको प्रयोग कर सकते हो। अरे श्याम इतने दिन कहां था, तो वहां पर कौन सा है? संबोधन है। कौन सा है? संबोधन चिन्ह का प्रयोग किया जाता है। अब इसी का ही भाई एक और आएगा, कौन सा? विस्मयादि। चिन्ह तो समान है लेकिन उसमें भाव अलग है, तो वो पढ़ते हम। सातवां चिन्ह हमारा है, उसका नाम है विस्मयादि, विस्मयादि चिन्ह। विस्मयादि चिन्ह भी यही है, संबोधन चिन्ह भी यही है। क्या कहना चाहता है कि जब किसका बोध हो, हर्ष का बोध हो, शोक, घृणा, भय, विस्मय आदि आदि भावों के सूचक, भावों के सूचक शब्दों या वाक्यों के साथ या अंत में। जैसे हमने बात की क्या वाह, क्या नैनाभिराम दृश्य है। क्या नैनाभिराम दृश्य है, वाह, आनंद की अनुभूति होती है, तो वहां पर होता है विस्मयादि बोधक। नेक्स्ट बात करते हैं, जैसे आ गया हाय, अब मैं क्या करूं, हाय अब मैं क्या करूं, अब मैं क्या करूं, कूद जा। तो ध्यान रखना कौन सा कहलाएगा आपका विस्मयादि बोधक चिन्ह का प्रयोग करना है। संबोधन जैसा ही लेकिन भाव विस्मय का है। दूसरा जैसे करे, अरे तुम प्रथम श्रेणी से उत्तीर्ण हो गए, आश्चर्यचकित हो जाता है, अरे तुम प्रथम श्रेणी से उत्तीर्ण हो गए, प्रथम श्रेणी से उत्तीर्ण हो गए, आश्चर्यचकित हो जाता है, अचंभित हो जाता है, वो कौन सा कहलाता है, विस्मयादि बोधक कहलाता है। जिसका तो कह रहा ना कि भैंस कुएं में जाएगी वैसी हालात थी, लेकिन वो क्या हो गया, प्रथम श्रेणी से फर्स्ट डिवीजन से पास हो जाता है, उत्तीर्ण हो जाता है, तो आश्चर्यचकित का भाव हो जाता है। तो वहां पर भी हम किसका बोध करवाते हैं, विस्मयादि बोधक चिन्ह का प्रयोग करना है। यानी हर्ष, शोक, घृणा, भय, विस्मय, आश्चर्यचकित, आशीर्वाद, इच्छा, तिरस्कार, अनुमोदन, स्वीकृति आदि का बोध होता है, वहां पर कौन सा कहलाता है, विस्मयादि बोधक चिन्ह का प्रयोग किया जाता है। नेक्स्ट देखो, विस्मयादि बोधक के बाद में आता है अवतरण चिन्ह। कौन सा आता है, आठ नंबर हमारा आता है अवतरण चिन्ह भाई, अवतरण चिन्ह, अवतरण चिन्ह। तो अवतरण चिन्ह के अंतर्गत बात को ध्यान में रखना है, क्या अवतरण चिन्ह कहते किसे हैं, पहली तो बात ध्यान में रखना। यह भी दो प्रकार का होता है, एक हरे दो हरे की बात करेंगे हम। तो क्या कहते हैं, जब किसी किसी के कथन, जब किसी कथन को कथन को ज्यों का त्यों उद्धृत किया जाता है, उद्धृत किया जाता है तो तो उस कथन उस कथन के दोनों दोनों ओर और इसका प्रयोग इसका प्रयोग किया जाता है, इसका प्रयोग किया जाता है, इसलिए इसे उद्धरण चिन्ह या उपविराम चिन्ह भी कहते हैं। इसलिए इसे उद्धरण, उद्धरण या उपविराम चिन्ह भी कहते हैं। ये बात ध्यान रखना। एक तो क्या कहते हैं इसे? उद्धरण और उपविराम चिन्ह भी कहते हैं। ठीक है, ये दो प्रकार के होते हैं, ये दो प्रकार के होते हैं। नेक्स्ट बात करते हैं दो प्रकार के कौन से हैं। पहला आता है एक हरा। कौन सा हरा? एक हरा चिन्ह। एक हरा चिन्ह होता है कौन सा? ये वाला एक हरा चिन्ह कौन सा है? एक छह एक नौ की बात करते हैं, वो कौन सा है? एक हरा। क्या होता है कि जब किसी, जब किसी कवि, कवि का उपनाम, पुस्तक का नाम, पुस्तक का नाम, पत्र पत्रिका, पत्र पत्रिका का नाम, पत्र पत्रिका का नाम, लेख या कविता, लेख या कविता का शीर्षक, आदि का उल्लेख, आदि का उल्लेख करना हो, हो तब किसका प्रयोग किया जाता है? एक हरे चिन्ह का प्रयोग किया जाता है। कौन से हरे का? एक हरे चिन्ह का प्रयोग किया जाता है। जैसे रामचरितमानस, रामचरितमानस के रचयिता, के रचयिता तुलसीदास है। रामचरितमानस के रचयिता कौन है? तुलसीदास है। तो हमने इसको किसके अंतर्गत बंद कर दिया भाई? एक हरे चिन्ह के साथ में प्रयुक्त किया जाता है। ठीक है, एक हरे चिन्ह के साथ में प्रयुक्त किया जाता है, तुलसीदास है। तो यहाँ पर किसी का नाम आ जाता है, एकांकी आ जाती, नाटक आ जाता है, पात्र पत्रिकाओं के नाम आ जाते हैं, कविता का शीर्षक आ जाता है, लेख आ जाता है, पुस्तक या ग्रंथों के नाम आ जाते हैं मित्रों। तो वहां पर हम किसका प्रयोग करते हैं? एक हरे चिन्ह का प्रयोग किया जाता है। दूसरा आता है मित्रों इसके अंतर्गत दुहरा चिन्ह। कौन सा आता है? दुहरा या दोहरा, दुहरा या दोहरा, दुहरा या दोहरा, इसका प्रयोग होता है। वो पर कहां पर होता है? जैसे वाक्यांश को उद्धृत करते समय, वाक्यांश को, वाक्यांश को उद्धृत करते समय किसका प्रयोग होता है? दो हरे चिन्ह का प्रयोग किया जाता है। जैसे मैंने कहा महावीर ने कहा, महावीर ने कहा अहिंसा, कौन सी हिंसा? अहिंसा परमो धर्म, परमो धर्म। तो हम इसको किससे बंद करेंगे? इन्वर्टेड कोमा, अर्थात दो हरे चिन्ह से। किसी के कहे हुए कथन को ज्यों का त्यों छाप देना दो हरे चिन्ह के साथ में किया जाता है। और उसी की भी पंक्ति यानी कोई कथन आ जाता, कथन आ जाता है तो दोहरे चिन्ह का प्रयोग। और यदि उसका कोई एकांकी, नाटक, पत्र पत्रिकाओं के नाम आ जाते हैं, पाठ का नाम आ जाता है, तो हम इसको एक हरे के साथ में जोड़ते हैं। किसके साथ में जोड़ते हैं? एक हरे चिन्ह के साथ में जोड़ा जाता है। ठीक है, नेक्स्ट अगला आता है नौ नंबर हमारा आता है योजक चिन्ह। भाई कौन सा चिन्ह आता है? योजक चिन्ह। योजक चिन्ह, योजक चिन्ह का प्रयोग कहां पर किया जाता है? ये हमारा योजक चिन्ह है। ठीक है, योजक चिन्ह का प्रयोग कहते हैं दो शब्दों को, दो शब्दों को को जोड़ने के लिए तथा तथा द्वंद्व समास तथा द्वंद्व समास में इसका प्रयोग किया जाता है। कैसे किया जाता है वो देखिएगा। जैसे मैंने लिखा सुख दुख, सुख दुख, प्रेम सागर, ये हमारा कौन सा कर्मधारय समास, अर्थात हम इसको तत्पुरुष समास का भाग भी कहते हैं। कौन से समास का भाग कहते हैं? तत्पुरुष समास का भाग भी तत्पुरुष समास का भाग मानते हैं। तो द्वंद्व समास और तत्पुरुष समास के भीतर भी किसका प्रयोग किया जाता है? योजक चिन्ह का प्रयोग किया जाता है। कुछ अव्ययभाव समास के अंतर्गत भी देखने को मिलता है। क्या अव्ययभाव यानी समास के अंदर भी देखने को मिलता है। जैसे लब्ध प्रतिष्ठित शब्द लिखते हैं तो उसके बीच में भी किसका आता है? योजक चिन्ह का प्रयोग किया जाता है। माता पिता लिखा, जैसे क्या लिखा? माता पिता लिखा। चाय वाय लिखते हैं, क्या लिखते हैं? चाय वाय लिखते हैं, पानी वानी लिखते हैं। तो इनके बीच में हमने किसका प्रयोग करते हैं? योजक चिन्हों का प्रयोग किया जाता है। कौन से चिन्ह का प्रयोग करते हैं? योजक चिन्ह का प्रयोग किया जाता है। ठीक है भाई, कौन से चिन्ह का प्रयोग होता है? योजक चिन्ह का प्रयोग किया जाता है। फिर हम इसमें कहते हैं पुनरुक्त शब्दों के बीच में, दूसरा नियम इसमें आता है पुनरुक्त शब्दों शब्दों के बीच में, पुनरुक्त शब्दों के बीच में किसका प्रयोग करते हैं हम? योजक चिन्ह का प्रयोग करते हैं। जैसे पात पात, डाल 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 धीरे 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 धीरे, तू पात पात में डाल डाल, तो बीच में किसका प्रयोग करते हैं हम? योजक चिन्ह का प्रयोग करते हैं। धीरे धीरे चल पात पात पे डाल डाल पे, तो बीच में कौन से चिन्हों का प्रयोग? योजक चिन्हों का प्रयोग किया जाता है। ठीक है भाई, तो कौन सा हो जाता है? नेक्स्ट इसमें नियम आता है हमारा, वो नियम क्या कहता है? वो नियम कहता है क्या? तुलनावाचक शब्दों के मध्य। किसमें? तुलनावाचक, तुलनावाचक शब्दों के मध्य, तुलनावाचक शब्दों के मध्य प्रयोग किया जाता है। जैसे मान लिखो मैंने लंकासी नगरी, लंकासी नगरी, यशोदासी माता, यशोदासी माता, भरत सा भाई, भरत सा भाई और न देखा। यशोदा सी माता लंका सी नगरी, तो सा सी से का प्रयोग होता है, अर्थात तुलना का बोध करवाया जाता है। तो वहां पर भी बीच में किसका प्रयोग होता है? योजक चिन्हों का प्रयोग किया जाता है भाई। किसका? योजक चिन्हों का प्रयोग किया जाता है। नेक्स्ट बात आती इसमें, अगला नियम क्या कहता है? कहता है कि अक्षरों, अक्षरों में लिखी, अक्षरों में लिखी जाने वाली, लिखी जाने वाली संख्याओं और संख्याओं और उनके अंशों के बीच और उनके अंशों के बीच के बीच बीच किसका प्रयोग होता है? योजक चिन्ह का प्रयोग होता है। जैसे बात की हमने एक तिहाई, एक तिहाई, एक चौथाई, एक चौथाई, तो एक तिहाई एक चौथाई, तो वहां पर बीच में हमने किसका प्रयोग किया है? योजक चिन्हों का प्रयोग किया जाता है। प्रश्न सीधा सा आता है, अक्षरों में लिखे जाने वाली संख्याओं और उनके अंशों के बीच में कौन से चिन्हों का प्रयोग किया जाता है? तो कौन से चिन्हों का प्रयोग किया जाता है? योजक चिन्ह का प्रयोग होता है। तुलनावाचक शब्दों के बीच में किसका प्रयोग किया जाता है? योजक चिन्ह का प्रयोग होता है। पुनरुक्त शब्दों में भी योजक चिन्ह आता है और दो शब्दों को जोड़ने अर्थात द्वंद्व व तत्व समास के उदाहरणों के बीच में भी किसका प्रयोग किया जाता है? योजक चिन्हों का प्रयोग किया जाता है मित्रों। कौन से चिन्ह का प्रयोग होता है? योजक चिन्ह का प्रयोग होता है। फिर हम बात करते हैं दसवें चिन्ह की बात करते हैं तो वो आता है आपका निर्देशक चिन्ह आता है। कौन सा चिन्ह आता है? निर्देशक चिन्ह आता है। तो ये लीजिएगा हमारा कौन सा है? निर्देशक चिन्ह है। और निर्देशक चिन्ह क्या कहता है कि नाटकों, नाटकों के संवादों, नाटकों के संवादों में किसका प्रयोग किया जाता है? निर्देशक चिन्ह का प्रयोग किया जाता है मित्रों। कौन से चिन्ह का प्रयोग होता है? निर्देशक चिन्ह का प्रयोग होता है। जैसे मनसा बेटी, मनसा बेटी, बेटी यदि तू जानती, यदि तू जानती, ठीक। वैसे ही मैंने लिखा मणिमाला क्या, मणिमाला क्या, तो इसे प्रश्न करने का बोध हम कर रहे हैं। वैसे ही हमने निर्देशक का मतलब होता है नाटकों के जो संवाद होते हैं, पात्रों की बात करते हैं, वहां पर किसका प्रयोग होता है? निर्देशक चिन्हों का प्रयोग किया जाता है। नेक्स्ट इसमें हमारा नियम आता है, वो क्या कहना चाहता है? वो कहता है कि जब परस्पर, जब परस्पर या समान कोटि की कई एक वस्तुओं का निर्देश किया जाता है, कई एक वस्तुओं का निर्देश किया जाता है। जैसे बात करें हम, काल के तीन प्रकार होते हैं, संज्ञा के तीन प्रकार होते हैं, संज्ञा के तीन प्रकार होते हैं। तो यहां पर हमने किसका प्रयोग किया? निर्देशक का प्रयोग किया। जैसे आ जाता है व्यक्तिवाचक, व्यक्तिवाचक, दूसरा जातिवाचक, भाववाचक। तो यहां पर हमने जो प्रयोग किया है वो कौन सा है? निर्देशक चिन्ह का प्रयोग किया जाता है। ठीक है, या हम कह देते हैं जब वाक्य के भीतर कई वाक्य लाए जाए, जब वाक्य के भीतर, नियम नंबर अगला है हमारा, जब वाक्य के भीतर कई वाक्य लाए जाए, लाए जाए तो वहां पर किसका प्रयोग किया जाता है भैया? वहां पर भी हम किसका प्रयोग किया जाता है?
निर्देशक चिन्ह का प्रयोग करते हैं। कौन से चिन्ह का प्रयोग करते हैं? निर्देशक चिन्ह का प्रयोग करते हैं। जैसे मैंने लिखा मदन मोहन मालवीय, मोहन मालवीय, मदन मोहन मालवीय ईश्वर, ईश्वर उनकी आत्मा को, उनकी ईश्वर उनकी आत्मा को, आत्मा को शांति, शांति दे, आत्मा को शांति दे। माता या हम कह सकते हैं भारत, भारत की महान विभूति थे, भारत की महान विभूति थी। तो इसमें महान विभूति थे भारत के और उनकी ईश्वर की शांति दे। तो बीच में हमने किसका प्रयोग किया मित्रों? तो वहां पर हमने प्रयोग किया है किसका? निर्देशक चिन्ह का प्रयोग किया। भाई कौन से चिन्ह का प्रयोग किया है? निर्देशक चिन्ह का प्रयोग किया है। तो आपको थोड़ा ध्यान रखना, नाटकों के संवादों में निर्देशक चिन्ह का प्रयोग किया जाता है और जब परस्पर समान कोटि के कई वस्तुओं कई वस्तुओं का निर्देश किया जाता है तो वहां पर भी निर्देशक चिन्ह आता है। जब वाक्यों के भीतर कई वाक्य और लाए जाते हैं तो वहां पर भी निर्देशक चिन्ह का प्रयोग किया जाता है। नाटक समान कोटि के और वाक्य के भीतर वाक्य, तीन चीजों का विशेषतः ध्यान रख लेना। उससे पहले हमने बात की थी अक्षरों में लिखे जाने वाली संख्याओं के बीच में कौन सा आता है? योजक चिन्ह। तुलनावाचक शब्दों में योजक चिन्ह का प्रयोग होता है, पुनरुक्त शब्दों में योजक चिन्ह आ जाता है और दो शब्दों को जोड़ने के लिए या द्वंद्व समास तत्पुरुष समास में योजक चिन्ह का प्रयोग होता है। दुहरे चिन्ह का प्रयोग उद्घृत करने के लिए किसका प्रयोग होता है? दुहरे चिन्ह का प्रयोग होता है। एक हरे का उपनाम, नाटक, एकांकी का प्रयोग, पत्र पत्रिकाओं का प्रयोग आ जाता है, कविता का शीर्षक, लेख, नाम आ जाता है तो वहां पर एक हरे का प्रयोग किया जाता है। अवतरण का मतलब उद्धरण और उपविराम भी के नाम से भी जाना जाता है। दो प्रकार के होते हैं, ज्यों का त्यों लिखा जाता है तो अवतरण हो जाता है। विस्मयादि बोधक चिन्ह हर्ष, शोक, घृणा, भय, विस्मयादि, तिरस्कार, संवेदना या हम कह सकते हैं कौन सा स्वीकृति, क्या स्वीकृति, अनुमति या इच्छा, आशीर्वाद के योग में किसका प्रयोग कर देते हैं? विस्मयादि बोधक का चिन्ह का प्रयोग होता है। जब किसी को बुलाया या पुकारा या आवाज लगाई जाती है या चिल्लाया जाता है तो वहां पर संबोधन चिन्ह का प्रयोग होता है।
और यहाँ पर प्रश्नवाचक चिन्ह का प्रयोग था, अंत में प्रश्नवाचक चिन्ह का प्रयोग होता है जब कई एक साथ में प्रयुक्त हो जाते हैं तो, और प्रश्न सूचक चिन्ह का प्रयोग या प्रश्न सूचक वाक्यों के अंत में प्रयोग किया जाता है। पूर्ण विराम का प्रयोग सरल साधारण वाक्यों के अंत में किया जाता है, प्रश्नवाचक को छोड़ दिया जाता है। अपूर्ण विराम समानाधिकरण उपवाक्यों के बीच में जब कोई संयोजक चिन्ह न हो तब कौन सा अपूर्ण होता है। मिश्र वाक्य उपवाक्यों को अधिक जोर देने के लिए किसका होता है, अर्ध विराम चिन्ह का प्रयोग होता है। मिश्र व संयुक्त वाक्यों का विरोध अर्थ प्रकट करने के लिए किसका प्रयोग होता है, अर्ध विराम का प्रयोग होता है। जब एक ही प्रधान उपवाक्य पर अनेक आश्रित उपवाक्य होता है तो अर्धविराम चिन्ह का प्रयोग किया जाता है। समय सूचक शब्दों को अलग करने के लिए अल्प विराम प्रयोग किया जाता है। पत्र के अभिवादन समापन के लिए भी किसका अल्प विराम का प्रयोग होता है। समानाधिकरण शब्दों के बीच में भी किसका प्रयोग, अल्पविराम। कभी-कभी संबोधन के बाद में भी किसका प्रयोग होता है, अल्पविराम का। और वाक्य के मध्य क्रिया विशेषण और विशेषण उपवाक्यों को में भी किसका प्रयोग, और उद्धरण चिन्ह से पूर्व भी अल्पविराम चिन्ह का प्रयोग किया जाता है। वाक्य के भीतर एक ही प्रकार के शब्द होते हैं उनको अलग करने के लिए, वाक्य के उपवाक्यों को अलग करने के लिए भी किसका प्रयोग किया जाता है, अल्पविराम चिन्ह का प्रयोग किया जाता है मित्रों। ठीक है, तो इसके अंतर्गत अभी तक हमने कितने पढ़ लिए भाई, दस। कितने, दस विराम चिन्हों के बारे में हमने अध्ययन कर लिया था। और आगे की बात करेंगे वो अगली कक्षा में। इस कक्षा में बस इतना ही। नमस्कार, धन्यवाद, राम राम शाह, जय हिंद, जमा झम।